सावन का महीना चल रहा है। इस माह में विधि विधान से शिव जी की पूजा की जाती है। शिव जी की इस पूजा में कुछ ऐसी वस्तुएं भी हैं जो शिव जी को चढ़ानी वर्जित हैं। ऐसे में भक्तों के लिए जानना बेहद ज़रूरी है कि कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो शिव जी को भूल से भी नहीं चढ़ानी चाहिए। इस पूरे सावन माह में विधि विधान से शिव जी की पूजा अर्चना की जाती है। सभी लोग उनकी पूजा में कम से कम गाय का दूध, गंगा जल, बेलपत्र, भांग और धतूरा जरूर चढ़ाते हैं। लेकिन कई बार लोग अनजाने में शिव जी की पूजा में ऐसी वस्तुएं भी चढ़ा देते हैं जो उनके लिए वर्जित मानी गई हैं। शिव पूजा में भूलवश भी उन वस्तुओं का उपयोग नहीं करना चाहिए। बता दें कि पूजा में देवताओं को उनकी प्रिय वस्तुएं ही अर्पित करनी चाहिए ताकि वे प्रसन्न हों और मनोकामनाओं की पूर्ति करें। चलिए आपको बताते हैं कि कौन सी ऐसी वस्तुएं हैं जो शिव पूजा में वर्जित हैं। पहला है तुलसी का पत्ता। भगवान शिव की पूजा में तुलसी का पत्ता नहीं चढ़ाते हैं, क्योंकि भगवान शिव ने वृंदा के पति असुर राज जलंधर का वध किया था। इसके बाद वृंदा ने स्वयं अपना जीवन समाप्त कर लिया और जहां उन्होंने प्राण त्यागा था उस स्थान पर तुलसी का पौधा उगाया। यही वजह है कि तुलसी का पत्ता इस पूजा में वर्जित है। दूसरा है नारियल या श्रीफल। शिव पूजा में नारियल या श्रीफल वर्जित है। श्रीफल का संबंध माता लक्ष्मी से है और वे भगवान विष्णु की पत्नी हैं। इस वजह से भगवान शिव को नारियल अर्पित नहीं करते हैं। तीसरा है सिंदूर या कुमकुम। लोग भूलवश माता पार्वती के साथ शिव जी को भी सिंदूर या कुमकुम लगा देते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि सिंदूर श्रृंगार से जुड़ा वस्तु है और शिव स्वयं सन्यासी और तपस्वी हैं। उनको सिंदूर या कुमकुम नहीं लगाना चाहिए। उसके बाद आता है हल्दी। शिव जी की पूजा में हल्दी का भी उपयोग नहीं किया जाता है। बता दें कि हल्दी को भी श्रृंगार और सौंदर्य से जुड़ी वस्तु माना जाता है, इसीलिए इसे भी शिव पूजा में वर्जित माना गया है। इसके बाद है शंख। भगवान शिव की पूजा करते समय शंख का उपयोग नहीं करते हैं। शंख में गंगा जल भरकर शिव जी का अभिषेक करना नहीं चाहिए, क्योंकि भगवान शिव ने शंखचूड़ नामक राक्षस का वध किया था, जिसकी हड्डियों से शंख का निर्माण हुआ है। इसीलिए शिव पूजा में शंख भी वर्जित है।
छठा है केतकी का फूल। शिव जी केतकी के फूल को अपनी पूजा में स्वीकार नहीं करते। इसका कारण है कि केतकी के फूल ने ब्रह्मा जी के झूठ में साथ दिया था। तब से केतकी का फूल शिव जी द्वारा श्रापित है, जिसकी कथा शिव पुराण में भी अंकित है। साथ ही कुछ ऐसे भी फूल हैं जो कि पूजा में वर्जित हैं। बता दें कि शिव पूजा में केवड़े का फूल, कनौर, कमल और लाल रंग के फूल भी वर्जित हैं। शिव जी को सफ़ेद रंग के फूल प्रिय हैं, इसीलिए शिव जी को सफ़ेद रंग के फूल चढ़ाने चाहिए। और आखिरी है तिल और टूटे अक्षत। बता दें कि शिव पूजा में तिल और टूटे अक्षत का उपयोग नहीं किया जाना चाहिए। माना जाता है कि तिल की उत्पत्ति भगवान विष्णु के मैल से हुई थी। वहीं अक्षत का अर्थ क्षति से रहित है, अर्थात आप जो भी चावल अक्षत के रूप में चढ़ाते हैं वह पूरा होना चाहिए, टूटा हुआ नहीं। इन सभी वस्तुओं का ध्यान रखने से भगवान की असीम कृपा भक्तों पर बरसती है और वे खुश होकर भक्तों की मनोकामनाएं पूरी करते हैं। Bureau report, news wing.